नमस्कार दोस्तों, 6 मार्च 2021 daily news analysis में आपका स्वागत है। देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज़ आज देखेंगे। पहली news, currency smuggled at behest of Kerala CM customs department. Swapna Suresh वाला केस आपको याद होगा, मैंने ये केस आपको समझाया है। नहीं याद है तो इस video को देख लीजिए कि gold smuggling in Kerala, Vienna convention 1961 का क्या रोल है, डिप्लोमेटिक बैगेज का क्या रोल है, यहाँ पे स्वप्ना सुरेश जी का क्या एंगल है। ठीक है, कस्टम्स डिपार्टमेंट ने केरला हाई कोर्ट को ये इन्फॉर्म किया है कि स्वप्ना सुरेश जो कि प्राइम एक्यूज्ड हैं, जिनको एक्यूज किया गया है Kerala Gold स्मगलिंग केस में, यहाँ पे खुद स्वप्ना सुरेश ने ये कबूला है कि ये जो केरला में गोल्ड स्मगलिंग हो रही थी यूएई के कंसुलेट के थ्रू, इसमें चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन खुद इन्वॉल्व है और असेंबली स्पीकर पी श्री रामकृष्णन भी इन्वॉल्व है। कस्टम्स ने केस रजिस्टर किया है। इस केस में यह भी बोला गया है कि यूएई कंसुलेट तिरुवनंतपुरम का जो फॉर्मर फाइनेंस हेड था वो यहाँ पे 1.3 करोड़ रुपए अपने साथ लेके देश के बाहर यूएई में जाता था और यूएई के डिप्लोमेटिक बैगेजेस में सोना इंडिया के अंदर आता था। सोने की स्मगलिंग हो रही थी। आप सोचिए सोने की स्मगलिंग क्यों हो रही है? सोने की स्मगलिंग इसलिए हो रही है क्योंकि सोने के ऊपर जो कस्टम ड्यूटी है वो बहुत ज्यादा है। तो यूएई के डिप्लोमेटिक बैगेजेस में सोना आता था, इन डिप्लोमेटिक बैगेजेस की चेकिंग होती नहीं थी और फिर यूएई के कंसुलेट्स के लोग पैसा लेके चले जाते थे देश के बाहर और जिनसे भी सोना आया था उनको पेमेंट कर देते थे। लेकिन ना यूएई के कंसुलेट्स की एक लिमिट से ज्यादा आप चेकिंग कर सकते हो और ना ही आप यूएई के डिप्लोमेटिक बैगेज की चेकिंग कर सकते हो। तो ये पूरा का पूरा रैकेट का खुलासा किया स्वप्ना सुरेश ने। इनके साथ पी सरित और एम शिवशंकर जो कि फॉर्मर प्रिंसिपल चीफ सेक्रेटरी हैं चीफ मिनिस्टर के, इनको भी एक्यूज किया गया है केस में। यहां पे सुमित कुमार जो कि कमिश्नर ऑफ कस्टम्स हैं प्रिवेंटिव कोची के, उन्होंने अपने स्टेटमेंट में बोला है कि स्वप्ना ने अपने, आप कह सकते हो कि एक्सेप्टेंस में, अपने मतलब स्टेटमेंट में किसका नाम लिया है, चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन का नाम लिया है। और उन्होंने बोला है कि जो पिनराई विजयन साहब हैं ये जो पहले के कंसल जनरल थे यूएई के, उनके काफी अच्छे दोस्त थे और इलीगल मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस में दोनों इन्वॉल्व थे। ये बहुत मेजर केस है। एक स्टेट के चीफ मिनिस्टर का नाम आ रहा है और यूएई के प्रीवियस कंसल जनरल का नाम आ रहा है, तो इंटरनेशनल मतलब रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से और एक स्टेट के सीएम इन्वॉल्व उसके पर्सपेक्टिव से, दोनों केसेस से, दोनों रोल, दोनों एंगल से, दोनों पर्सपेक्टिव से केस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जनरल स्टडीज पेपर 4 में प्रोबिटी इन गवर्नेंस में चैलेंजेस ऑफ करप्शन में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को ज्वाइन नहीं किया है बिल्कुल कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए और Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए इस लेक्चर की पीडीएफ के लिए, मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन के लिए और बाकी जो भी मैं Current Affairs के लेक्चर्स बनाता हूँ उनकी पीडीएफ के लिए। भाई Simlipal tiger reserve in Odisha में बड़ी भयंकर आग लगी है। ये जो आग लगी है वो बायोस्फीयर रिजर्व में लगी है। ये जो सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व है ये ओडिशा की कौन से डिस्ट्रिक्ट में, तो मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है भाई, ये जो बायोस्फीयर रिजर्व है इसका नाम सिमलीपाल क्यों पड़ा है? तो सिमुल ट्री नाम का एक सिल्क कॉटन ट्री है, उसके नाम पे सिमलीपाल पड़ा है। सिमलीपाल टाइगर रिजर्व का इलाका कितना है? 5569 स्क्वायर किलोमीटर। जून 1994 में इसको एक बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर किया गया था। यहाँ पे 94 स्पेशीज पाई जाती हैं ऑर्किड फ्लावर की और 3000 स्पेशीज पाई जाती हैं प्लांट्स की, 29 स्पेशीज पाई जाती हैं रेप्टाइल्स की, 12 स्पेशीज एम्फीबियंस की, 42 मैमल्स की, 264 बर्ड्स की। तो ये तो फौना स्पेशीज है, और जब फ्लोरा स्पेशीज की बात हो गई तो 94 species of orchids and 3000 species of plants. Simlipal tiger reserve का जो सबसे डोमिनेंट ट्री है वो है साल tree. Simlipal forest tiger reserve में ऐसा नहीं है कि पहली बार फॉरेस्ट फायर लग रही है, एक्चुअली में सिमलीपाल फॉरेस्ट रिजर्व एरिया ये फॉरेस्ट फायर के लिए फेमस है। यहाँ पे ड्राई वेदर कंडीशंस पाई जाती हैं और ड्राई वेदर कंडीशंस में अक्सर कर आग लगती है। ग्लोबल वार्मिंग के चलते ड्राई वेदर कंडीशंस भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है for causing forest fire. Regional conservator of जो फॉरेस्ट है इस इलाके का, मयूरभंज का, उसने आइडेंटिफाई किए हैं 399 identified fire points along the fringe areas bordering the forest. कुल मिला के जैसे ही समर्स आते हैं, ये जो पूरा का पूरा इलाका है it is very much vulnerable to wild fire. और वाइल्ड फायर एक रिकरेंट एनुअल डिजास्टर है, ये वापस आती ही रहती है। हालाँकि गवर्नमेंट ने काफी एफर्ट किया है और पिछले कुछ सालों में देखने को मिला है कि सिमलीपाल में जो फॉरेस्ट फायर के इंस्टेंसेस है वो कम हो गया, बट एलिमिनेट नहीं हुए, आ वो अभी भी रहे हैं। और इसके लिए मैन मेड फैक्टर्स भी रिस्पॉन्सिबल हैं, इसके लिए नेचुरल कॉजेज भी रिस्पॉन्सिबल है। तो फॉरेस्ट ऑफिशियल्स और एक्टिविस्ट ने हाईलाइट किया है कि man made factors and natural causes both are responsible of these forest fire. ये अगर आप बात करो तो ये आपको उड़ीसा का नक्शा नजर आ रहा है। देश के मैप पे यहाँ पे पीले में आपको उड़ीसा नजर आ रहा है और यहाँ उड़ीसा में सिमलीपाल नेशनल पार्क नजर आ रहा है। यहाँ पे tiger reserve, national park, biosphere reserve सब यहीं पे मिलते हैं। जनरल स्टडीज पेपर 3 में डिजास्टर मैनेजमेंट, चूंकि फायर, फॉरेस्ट फायर की बात हो रही है, बायोडाइवर्सिटी में भी ये पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। और चूंकि यहाँ पे इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन भी हो रहा है, इसलिए इस पर्सपेक्टिव से भी ये न्यूज इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं India and 17 countries face US anti dumping tax. Anti dumping duty के बारे में मैंने पहले आपसे बात कर रखी। क्या होती है एंटी डंपिंग ड्यूटी? कोई एक देश बाहर से कोई एक प्रोडक्ट उसके अंदर इंपोर्ट हो रहा हो और उस देश में जो डोमेस्टिक प्राइसेस हैं उस प्रोडक्ट के और जिस देश से वो सामान आ रहा है वहां पे जो प्राइसेस हैं उस प्रोडक्ट के, तो जिस देश से सामान आ रहा है अगर वहां प्राइसेस बहुत कम है और जिस देश में सामान आ रहा है वहां प्राइसेस बहुत ज्यादा हैं, तो ये वाला सामान जो बाहर के देश से इस देश में आ रहा है इसके दाम बहुत सस्ते हो सकते हैं, जिससे हमारे डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स एलिमिनेट हो सकते हैं। तो इस केस में ये इंपोर्टिंग कंट्री इन ड्यू-, इन प्रोडक्ट्स के ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा सकता है। इंडिया ने बहुत बार एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई है चाइनीज, वियतनामीज प्रोडक्ट्स के ऊपर। तो देखिए क्या लिखा है, when a country or company exports any product at a price which is lower in the foreign importing market as compared to the price in the domestic markets of the exporters is called dumping.
मतलब कि जहाँ से एक्सपोर्ट हो रहा है वहाँ दाम बहुत कम है, जहाँ एक्सपोर्ट जा रहा है, ठीक है भाई, वहाँ पे दाम बहुत ज्यादा है उस चीज के। तो जहाँ से आ रहा है वहाँ पे चीजों के दाम कम होने की वजह से जहाँ पे जा रहा है वहाँ के जो डोमेस्टिक प्रोडक्टर्स होंगे, प्रोड्यूसर्स होंगे उस चीज के, वो बहुत ज्यादा डिसएडवांटेज पे आ जाएँगे। तो उनको डिसएडवांटेज से बचाने के लिए importing government anti dumping tax लगा सकती है और इन एंटी डंपिंग टैक्स को लीगली लगाया जा सकता है as per norms of World Trade Organization. और यूनाइटेड नेशंस के, यूनाइटेड स्टेट्स के डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स ने एल्यूमिनियम शीट एक्सपोर्टर्स हैं 18 कंट्रीज के, उनके ऊपर ये एंटी डंपिंग टैक्स लगाया गया है, जिसमें इंडिया भी एक कंट्री है। इनका ये बोलना है कि इंडिया और ये जो बाकी 17 कंट्रीज हैं ये लोग अपनी इंडस्ट्रीज को बहुत ज़्यादा सब्सिडीज देते हैं, यहाँ पे इन चीज़ों के दाम बहुत ज़्यादा कम है, जिसके चलते यूएस के एल्यूमिनियम अलॉय मैन्युफैक्चरर्स बहुत ज़्यादा घाटे में आ रहे हैं, अनकॉम्पिटिटिव हो रहे हैं, इसीलिए इनके ऊपर हम एंटी डंपिंग टैक्स लगा रहे हैं। 2019 में जो यूएस इन्वेस्टिगेशन हुई थी इंडियन एल्यूमिनियम शीट के इंपोर्ट पे, तो पता चला इंडिया से जो एल्यूमिनियम शीट आ रही है यूएसए के अंदर, उसके ऊपर जो टैक्स सब्सिडीज है, मतलब जो ड्यूटी है, वो 35 टू 89% कम लग रही है, जिसके चलते Indian exporters of aluminium sheet को काफी फायदा हो रहा है। एंटी डंपिंग मेजर्स में दो प्रकार के मेजर्स होते हैं, एक होती है एंटी डंपिंग ड्यूटी, एक होती है countervailing duty. Technically anti dumping duty कब लगाई जाती है कि मान लीजिए इंडिया से सामान आ रहा हो, इसको मान लो ए, और यूएस में सामान जा रहा हो, इसको मान लो बी। अभी बी में जो डोमेस्टिक दाम है उस चीज़ के बहुत ज़्यादा है और ए में जो डोमेस्टिक दाम है उस चीज़ के वो बहुत कम है। तो ए के कम डोमेस्टिक दाम के चलते बी के मार्केट में वो चीज़ बहुत सस्ती हो जाएगी, तो बी के जो डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स हैं वो अनकॉम्पिटिटिव ना हो जाए, इसलिए एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई जाती है। काउंटरवेलिंग ड्यूटी में क्या होता है कि बी में प्रोडक्ट आ रहा है, ए से आ रहा है। ए की सरकार ने इस पर्टिकुलर इंडस्ट्री को इतने ज़्यादा इंटेंसिव इंसेंटिव्स दे रखे हैं, इतने ज़्यादा सब्सिडीज दे रखे हैं कि ए वाली चीज़ बी के मार्केट में बहुत सस्ती बिक रही है। तो यहाँ पे ये चीज़ अगर सस्ती ना भी हो ए के मार्केट में, तो भी सरकार की सब्सिडीज और इंसेंटिव्स के चलते ए वाली जो चीज़ है वो बहुत सस्ती हो रही है, बी के मार्केट में बहुत सस्ती बिक रही है। तो ऐसे केसेस में काउंटर वेलिंग ड्यूटी लगाई जा सकती है। काउंटर वेलिंग ड्यूटी भी एक प्रकार का एंटी डंपिंग मेजर ही है, डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को बचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जनरल स्टडीज पेपर 2 में effect of politics and policies of developed and developing countries on India's interest. फिर चौथी news, first ever space hurricane detected over north pole. इसकी अगर आप फोटो देखो तो कुछ इस प्रकार का आपको यहाँ पे नजर आ रहा है हरिकेन। ठीक है भाई, क्या है ये? तो एस्ट्रोनॉमर्स ने डिटेक्ट किया है पावरफुल 600 माइल वाइड, 1000 किलोमीटर चौड़ा hurricane of plasma in earth's upper atmosphere. Earth के अपर अपर एटमॉस्फेयर में 1000 किलोमीटर चौड़ा हरिकेन ऑफ प्लाज्मा देखने को मिला है, जिसको बोला गया है Space Hurricane. ये Space Hurricane आइडेंटिफाई किया गया था ट्वेंटी ऑफ अगस्त 2014 को। 8 घंटे तक ये रेज कर रहा था। यहाँ पे hundreds of miles above earth north magnetic pole कुछ इस प्रकार की एक्टिविटी देखने को मिली थी। इसकी स्टडी पब्लिश हुई है अभी 22 फरवरी को जर्नल नेचर कम्युनिकेशंस में।
इस चीज को एब्जॉर्ब मतलब ऑब्जर्व कहाँ के साइंटिस्ट ने किया है, तो चाइना, यूनाइटेड स्टेट्स, नॉर्वे और यूनाइटेड किंगडम के साइंटिस्ट ने किया। और ये इवेंट कब हुआ था, तो इवेंट अगस्त 2014 में हुआ था। आपको पता है कि हमारे सैटेलाइट्स लगातार पृथ्वी का चक्कर काटते रहते हैं, तो वो सैटेलाइट्स जो नॉर्थ पोल के ऊपर से निकल रहे थे उन्होंने कुछ ग्लिम्स पकड़े, कुछ मैसिव डिस्टर्बेंसेस पकड़े, उन मैसिव डिस्टर्बेंसेस को स्टडी करके स्टडी यहाँ पे छापी गई। सोचिए 2014 में इवेंट हुआ है और स्टडी आ रही है 2021 में। यहाँ पे देखा जाए कि ये जो Space Hurricanes थे ये एक्चुअली रोटेटिंग स्टॉर्म सिस्टम्स के साथ थे, जैसे कि ह्यूरिकेन्स और साइक्लोन्स आते हैं ना हमारे देश में, कुछ इस प्रकार से ही इस स्पेस में हो रहा था ये, ठीक है। ये जो Space Hurricane है इसके बारे में कुछ बेसिक जानकारी देख लेते हैं। Like other space weather events they are caused by streams of plasma unleashed from the sun. Sun की जो सोलर विंड्स है उससे जो हाईली चार्ज और हाईली हॉट प्लाज्मा आता है उसकी वजह से कुछ ये इवेंट हुआ है। ये जो चार्ज पार्टिकल्स हैं जो कि सन की तरफ से आ रहे हैं ये मैग्नेटिक स्टॉर्म्स भी लेके आते हैं, और कब जब ये आते हैं और रात हो रही है तो आपको स्टनिंग डिस्प्लेज मिलेंगे नॉर्दर्न और साउदर्न लाइट्स के। मतलब ये चार्ज पार्टिकल्स, सन के जो चार्ज पार्टिकल्स हैं प्लाज्मा के, जब ये अपर एटमॉस्फेयर में इतनी तेजी से रोटेट करेंगे, स्टॉर्म से पैदा कर देंगे, तो जो नॉर्दर्न और सदर्न लाइट्स देखने को मिलेंगी वो और खतरनाक होंगी, ठीक है भाई। इनमें बहुत ज्यादा एनर्जी होती है और ये energy basically solar wind energy होती है, वो सोलर प्लाज्मा की एनर्जी होती है जो बहुत स्पीड से सन की तरफ से यहाँ पे आ रही होती है। अगर आप अर्थ की सरफेस पे देखो तो हरिकेन्स कैसे आते हैं, तो भाई पानी गर्म हो जाता है, पानी गर्म होने के चलते हवा ऊपर उठती है, लो प्रेशर बन जाता है, ये लो प्रेशर आसपास की हवा को अपनी तरफ खींचता है और वो हवा एंटी साइक्लोनिक डायरेक्शंस में घूमने लगती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, सदर्न हेमिस्फीयर में साइक्लोनिक डायरेक्शन में। कुछ इस प्रकार की चीजें आपकी सोलर प्लाज्मा के थ्रू होती हैं अपर एटमॉस्फेयर में, जब ये Space Hurricane वाला इवेंट देखा गया। जनरल स्टडीज पेपर 3 में awareness in the field of space में पर्टिकुलर न्यूज आपको काम आएगी। जनरल स्टडीज पेपर 1 में जियो फिजिकल फॉर्मूला में ये चीज आपको काम आ सकती है। फिर नेक्स्ट न्यूज है floriculture mission to be implemented in 21 states. यहाँ पे क्या बात की जा रही है, देखिए हमारे हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर वर्धन साहब ने बोला है कि जितने भी साइंटिस्ट हैं council of scientific and industrial research की लेबोरेटरीज में इंडिया में, वो लोग क्या करेंगे कि जितनी भी इन लेबोरेटरीज के पास लैंड अवेलेबल है वहां पे एक मॉडल बनाया जाएगा और सीएसआईआर के फ्लोरिकल्चर मिशन को प्रमोट किया जाएगा। फ्लोरिकल्चर क्या होता है? फ्लावर्स का कल्चर। फ्लावर्स का कल्चर बहुत अलग-अलग चीजों के लिए किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल फ्लोरिकल्चर से एपीकल्चर को जोड़ा जाता है। बी, वी, बी है मतलब हनी को पैदा करने वाला जो प्रोसेस होता है ना कि मधुमक्खी छत्ता बनाती है, तो वो प्रोसेस शुरुआत एक फ्लावर से होती है उसकी। तो सीएसआईआर फ्लोरिकल्चर मिशन के चलते फ्लावर्स के कल्चर को यहाँ पे प्रमोट करने की कोशिश की जाएगी C I, C S I R की सारी लेबोरेटरीज में।
21 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ऑफ इंडिया में इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। इस सी एस I R floriculture के मिशन को इंप्लीमेंट करने के लिए जो भी नॉलेज बेस है इन सी I R institutes के पास, उन नॉलेज बेस की मदद से इंडियन फार्मर्स और इंडस्ट्री की मदद की जाएगी ताकि फ्लोरिकल्चर मिशन के चलते वो ऐसे प्रोडक्ट्स बना सकें जिन प्रोडक्ट्स को देश के बाहर एक्सपोर्ट किया जा सके और बाकी देशों की जो इंपोर्ट पॉलिसीज होती हैं उन इंपोर्ट पॉलिसीज के हिसाब से हमारे देश के फार्मर्स उन प्रोडक्ट्स को बना पाएं ताकि हम इन प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करके अपने देश के फार्मर्स की इनकम को बढ़ा सकें। अगर आप बात करो तो सी एस I R के फ्लोरिकल्चर मिशन को इंप्लीमेंट कौन कर रहा है, तो Indian Council of Agricultural Research इसको इंप्लीमेंट कर रहा है। यहाँ पे मदद कौन कर रहा है, तो डायरेक्टरेट ऑफ फ्लोरिकल्चर, अपेडा मदद कर रहा है, Agriculture and Processed Food Export Development Authority, Khadi and Village Industries Commission मदद कर रहा है, Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India TRIFED यहाँ पे मदद कर रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे फ्लोरिकल्चर को एपीकल्चर से मिला के बेनिफिट्स को लेने की कोशिश की जाएगी। कॉमर्शियल क्रॉप्स होती है ना जो हनी बी की, उनको रियर किया जाएगा using gladiolus, carnation, canna, marigold, rose, ये सब फ्लावर्स हैं। यहीं से शुरुआत की जाएगी आपकी एपीकल्चर की। ये मिशन इसलिए भी जरूरी है क्योंकि फ्लोरिकल्चर से रिलेटेड बहुत लिमिटेड नॉलेज है हमारे फार्मर्स के पास। तो अगर इस नॉलेज को बढ़ाया जाता है तो ट्रेडिशनल क्रॉप से जो आउटपुट है उसको 5 गुना बढ़ा सकते हैं हम लोग, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। फिर फ्लोरिकल्चर फार्मिंग में बहुत एम्प्लॉयमेंट पैदा होगा, नर्सरी रेजिंग, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट होगा नर्सरी ट्रेड और एक्सपोर्ट में, इससे एम्प्लॉयमेंट भी देश में बहुत प्रोएक्टिवली पैदा होगा। दुनिया भर का जो ग्लोबल फ्लोरिकल्चर मार्केट है उसमें इंडिया का शेयर केवल 0.6% है, जबकि इंडिया क्लाइमेटिकली और ज्योग्राफिकली इतनी डाइवर्स कंट्री है, तो इतनी डाइवर्स कंट्री में जो फ्लोरिकल्चर का कंट्रीब्यूशन है वो बहुत कम है और इस कंट्रीब्यूशन को यहाँ पे बूस्ट करने की जरूरत है। Government policies and interventions general studies paper 2 में ये न्यूज आपको काम आएगी। आज की final news, China to push for building polar silk road in Arctic Ocean. भाई आर्कटिक ओशन पिघल रहा है, जहां पे हमेशा पहले बर्फ जमी रहती थी, हो सकता है आगे आने वाले समय में वहां बर्फ न जमी रहे, लिक्विड हो जाए। तो चाइना ने क्या बोला कि अब लिक्विड हो जाएगा तो एक काम करते हैं, हम Polar Silk Road बना देते हैं। एक नया सी रूट यहां पे बनाने की कोशिश कर रहा है चाइना। चाइना ने बोला है कि हम पार्टिसिपेट करना चाहेंगे in the pragmatic cooperation on the Arctic और एक Polar Silk Road बनाना चाहेंगे। किसने बोला ये? इनकी state run Xinhua news agency ने बोला है। और ये इनके फोर्टीन फाइव ईयर प्लान जो कि 2021 से 2025 में लाया जाएगा, उसमें नेशनल इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट के अंदर बनाया जाएगा। लॉन्ग रेंज जो ऑब्जेक्टिव्स है चाइना के 2035 तक, उसके अंदर भी इस चीज को बनाया जाएगा। यहाँ पे अटलांटिक और पैसिफिक ओशंस को कनेक्ट किया जाएगा। ये जो ट्रांसपोलर सी रूट है ये बहुत पास से निकलेगा नॉर्थ पोल से, और ओवरऑल वो पानी जो ज्यादातर समय पे फ्रोजन रहता है, जब वो फ्रोजन नहीं रहेगा तो भाई हम कहीं ना कहीं इस आर्कटिक शिपिंग रूट्स का प्रयोग कर सकते हैं। अगर बात की जाए तो यहाँ पे देखिए, चाइना अभी के लिए अपने लैंड कॉरिडोर के थ्रू इस रास्ते से एक्सपोर्ट कर रहा है। वैसे देखा जाए तो यहाँ से निकलते हुए ईस्ट चाइना सी से होते हुए, मलक्का स्ट्रेट से होते हुए, ये श्रीलंका से होते हुए ये वाला भी रूट चाइना इस्तेमाल कर रहा है। अब चाइना बोल रहा है कि शंघाई से एक रूट ऐसे निकलेगा जो जापान के ईस्टर्न एंड को ट्रेवर्स करता हुआ भाई अलास्का और रशिया के बीच से निकलते हुए नॉर्थ पोल के इतने पास से निकलेगा। ये नया रूट यहाँ पे चाइना डेवलप करने की बात कर रहा है। और चाइना ने अपना इंटेंशन आर्कटिक रीजन में बढ़ाना है, ये अपने पेपर 2018 में ही बोल दिया था। और उन्होंने बोला था कि polar silk road is the future, और कहीं ना कहीं अपने Polar Silk Road को multi billion dollar belt and road initiative के साथ मिलाने की कोशिश भी कर रहा है चाइना। चाइना ने अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को 2013 में चालू किया था, जिसके through South East Asia, Central Asia, Gulf region, Africa और यूरोप को जोड़ने की बात की गई है लैंड और सी रोड से। इंडिया ने सीधे सीधे बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को क्रिटिसाइज किया है। क्यों? क्योंकि जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है इसका एक बहुत मेजर हिस्सा है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से गुजरता है। तो इंडिया ने बोला है कि कोई भी चीज़ जो हमारे क्लेम एरिया से गुजरती है हम उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, और इंडिया ने सपोर्ट करने से मना कर दिया है। जनरल स्टडीज पेपर टू में तो जनरल स्टडीज पेपर वन में ये न्यूज़ आपको काम आएगी। Thank you for watching this video friends. I hope आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे सीखने को मिला होगा। गुड बाय। लाइक जरूर कर दीजिएगा वीडियो को।